हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक तो मैं चैनल और मैं आज बहुत दिनों बाद आप से मिल रही हूं जो जो इंसिदेंस हुए हैं वो मैंने सारे रिकॉर्ड तो किये हैं लेकिन ये वीक मेरा बहुत ही ज्यादा बहुत ही मतलब तो मैंने कुछ खास बातचीत करने की इच्छा भी नहीं हो रही थी किसी से बस ऐसा लग रहा था केले ही रहो और इतना ज्यादा काम आ गया था कि मतलब टाइम ही नहीं मिल एक मुझे आप लोगों से मिलने के लिए ठोड़ा से न टीवी का साउंड आ रहा होगा उसके लिए थोड़ा सा बेर कर लिए क्योंकि मैं यह नीचे बना रही हूं पाकी उपर पड़ रही है वह स्कूल नहीं जा रही है तो पुरा वीक हो गया नहीं गई है उसकी वित खराप थे अभी रिकवर हो गई है तो मैं आज बहुत अच्छा फील कर रही हूं इसलिए मैं आप से सो जारी मतलब लास्ट अभी लंच का टाइम ही हो गया है लंच करने सुबह नाष्टा कर लिया और इसके आगे का जो वीडियो है वह मैं एक्स ब्लॉग में आप लोग सा शेयर कर लोंगी तो आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए देख लीजे क्या क्या हुआ हुआ है तो वह आप देख लीजे आगे इसी के कंटिन्यूटी में रहेगा वह तो चलिए बता देती हूं क्या क्या हुआ हुआ है लेखे मैंने दिखाये था ना आपको पपीता हमारे यहां लगा हुआ है तो मैं सोच नहीं इसको तोड लेती हूं अरे तैसी आगया मस्तिक हुआ ह तो थो जादे ही पग्या लगता है चले काटते हूं इसको तोड तो लीओ पपीता पपीता तो ऐसे ही तूट गया ऐसे हाथ लगाई पपीते को और ऐसे करी तो हाथ में आ गया देखती हूं काटके हाँ देखने में तो अच्छा लग रहा है काट के दिखाऊंगे आप लोग को क्यों एक हाथ से नहीं होता है ना कि देखे मैंने काटा ना तो इसके अंदर भी पेड़ा गया है ज्यादे ही पका लिया मैंने लगता है चली काटके देखती हूं कि खाके बताती हूं कैसे मीठे रहे की नहीं और लेके भी जाओंगी पापीता हो गया पैक सिचड़ी हो गई पैक मैं खोड़ूंगी ने ये चमबश और ये और पानी इस तो मेरे को लेके जाना है झाल झाल जाँ झाल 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 जो भी झाल तो मैं वही से आ रही है तो मैं और पाकी दोनों आज पपा से मिलके पाकी के पपा से मिलके आ रहे हैं और मैं घर की तरफ जा रही हूँ तो यह वाकिंग डिस्टन्स पर ही है बस पैदली आयते हम लोग खाना देने और अब मैं जा रही हूँ ऐसा मेरे दो दिन मैंने लगातार किया फिर दूसरे दिन हुआ यह कि पाकी की भी तवित खराब हो गई बुच जाओ दिखाओ दिखाओ तुमको कैसा लग रहा है भी ओ पाकी ओ पाकू इता देखो अब तुम सोती हो तो सोती रहती हो नहीं तो सोती नहीं हो होतल तो गया है बुखार अभी ते जल्दी तो नहीं आएगा रात कह सकते क्या पता क्या होगा यह बेटा उच्जा शोना उच्जा बेटा नेंदू आरा है नेंदू आरा है मच्छ मच्छ काट लेगा यह बेबी नहीं सुन रही मैं ला रही हूँ खाना ला रही हूँ ठीक है चलो मैं जा रही हूँ रोटी बनाने फोन पपा वहाँ पड़ा हुआ तुमारा टीवी देखोगी अभी ठीक लग रहा है जबियत उतर गया बुकार तुमको कैसे पता उतर गया नारो ठंडा होगे ने पसीना भी आ रहा है हाँ चलो ठीक है तो इदे चला ताकि फिर उठे रहने चलो मैं जा रही हूँ ठीक है रिमोर तुमारे उदर रखा है हाथ के पास ही यह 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 देखो ना ओन तो खो जाएगा ओन की बात ही नहीं वो देख ओन होगे चेश्मा भी लेज़े हाँ चेश्मा चलो प्यो पकड़ो इसको हाँ पहले पकड़ो तो तभी तो करूंगी सब करूंगी पहले पकड़ो दो नहीं चलो चलो तो यहाँ पे मैं बाखी के लिए यह टोमैटो सूप बना रही हूँ उसको थोड़ा कफ लग रही है तो यह टोमैटो सूप बहुत ही मतलब कफ के लिए फाइदे मंद होता है तो इसको मैं दूंगी वो बताएगी कैसा लगा उसको गार्निशिंग पीलो पी के तो देखो तुम तो पीलो इसी से पीके तो देखो यह देखो नहीं पीना मतलब है नहीं पीना पीना एकन आफ करता हुआ सौस के बिना नैच्रल बना है आज पूरा नहीं तुमने बोला था कि मत डालना मममा फिर नहीं बोलना देख रहे हो फ्रेंड्स एक काम करो उसके कितने नखरे हैं ऐसे करते हैं आपके बच्चे ऐसे नखरे हमारी तो नखरे वाली है पाकी को बुखार है फ्रेंड्स इसलिए वो सूप पी रही है देखो पहले कितना बोली की नहीं पीएगी लेकिन पीएगी और बोलेगी भी की टेस्टी है मैं पता है ना पाकी चलो जब पीओ तो अब बता हो कैसा है गंदा है तो गंदा ही बोल दे ना कोई दिक्कत नहीं है रियल रिव्यू दे दो चलो पाकी दवाई पी लो अलको मुझे उठाएगा उठाना पड़ेगा देखना भी ये पानी ना गिर जाए कौनसी वाली पहले खाओगी छोटी वाली की बड़ी वाली बड़ी वाली थीक है बड़ी वाली खालो करिण गिरना जाए में पानी बड़ी ये बड़ी बड़ी अवरी खालो प्रिणाए के पाले खाएगा है करो अख चलो अप्रण प्रणी आएगा वाली जाएगा कभी तक कितनी खाली अब डरने क्या बात है पीछे कितरा अगा जीब में और पीछे जीप बहर कर पीछे रखते है जीप बहर कर पीछे रखते है बाया वेरी गुड़ अभी युवाली को क्या बोलते है कौन सी है छोटी है दूसरी है कि नाम बोलनीगी है दूसरी हुआ दूसरी हुआ जाएंगे तो यह बुखार का तीसरा देन आज थर्ड़ दे अपका इसलिए आज पाकी बहुत अच्छी फिल कर रही है है ना दो दिन से तो बहुत ही सैड थी अपसेट थी बिमार थी लेकिन आज बहुत अच्छा फील कर रही है कल भी स्कूल की छुटती रहेगी पाकी की नहीं जाएगी पर्सों से जाएगी जिट्टो वह चोटा बाला ना बहुत जादा करवा था इससे कुछ काम नहीं हो रहा बोटलों से ज्यादा पानी पिएगे और काम होएगा देखना भई ग्लास ना गिरा देना वो टेबल को जमा के रखो इसके पहरे थोड़ी सी पड़ाई हो रही थी ना तो वह खतम हो गई है खाना भी खा लिया अब हम लोग सोने वाले हैं या और कल सुबह आप लोग से मिलूंगे अभी मेरी हालत ठीक नहीं है को अच्छ कल मैं मिलूंगी तो फ्रेंस आपने देखा कि फूरा जो वीक था मेरा क्या हुआ क्या नहीं हुआ आप समझ गए नहीं समझे तो मैं बताओं तो हुआ यूं कि प्रतीक की तवियत खराब ह खराब गया थी अभी वह नहारा है तो इसलिए मेरे सगय प्रतीक की तवियत खराब हो गया थी खराब ऐसे होई थी कि उसको नहीं पहुत ही प्यापिटेशन इसका बढ़ गया था तो हम दो दिन तो हमने वाइट किया वो खुद बोल रहा था कि मुझे चॉंस्टिपेशन है तो शायद इसी की कारण हो रहा है लेकिन वो इतना बीपी हाई हो गया था मैं तब धाई सो तक चला गया था सका बीपी तो हम लोग मैं पस मशीन है उसमें चेक किया तो हमें लगा नहीं अब डॉक्टर पास जाना पड़ेगा लेकिन जो डॉक्टर के पास हम जाते हैं जिनसे हम हर बार बिखवाते हैं उन्होंने आज तक अभी इस तरह की प्रॉब्लम नहीं बोली तो हम ने उनको फोन लगाया तो फोन लगाया तो फिर पे नहीं थे बोले कि हम तो आउटो स्टेशन गए हुए हैं तो अब क्या करें तो इसने हमने फ्रेंड को फोन किया कि अब क्या किया जाए तो फ्रेंड आया तो बोले कि चलो चलते हैं तो इसने बोला यहां बहुत अच्छा था कि उसकी वाइफ का भी यहां पर कुछ ट्रीटमेंट हुआ था उन्होंने बहुत अच्छा से किया तो उन्हों ने अब्सवेशन में रखने की बात करी इको उसका इसीजी लिया बहुत हाई मतब जो आता है और ग्राफ काफी फ्लक्टुएशन के साथ दिख रहा था तो फिर मुझे बुला के बोले कि ऐसा ऐसा है अभी तो अब्सवेशन में 24 आर्स रखना पड़ेगा और हालत तो बहुत अच्छी नहीं थी इसकी तो उन्होंने चलो ठ ही कह रख लेते हैं तो हमारा वाला डाक्टर तो मिल नहीं रहा है तो फिर उन्होंने रखा 24 आर्स रखा फिर 24 आर्स को बढ़ा दिया 48 आर्स याने दो दिन हो गए तो दो दिन हो गए तो अब उसका काफी मतब नॉर्मल सी की तरफ आ चुका था उसका जो हार्ट बीट है एवरिटिंग चेक हो चुका था उसका सोनोग्राफी हुआ फिर उसका ही को हुआ तो सब चीज नॉर्मल थी पूरिया बॉडी का इंटर्नल और्स का चेक अप होगे सब नॉर्मल था सबसे जादा मेजर प्रॉब्लम जो मुझे और उसको भी लग रही थी और डॉक्टर न फिर उसको भी अच्छा लगने लगा यह सुना कि हाट में कुछ नहीं तो वैसी बीपी अपने आ भी नॉर्मल हो जाता है अपन लोग जो सोचते हैं कि ऐसा होगा वैसा होगा यह हुआ हुआ वह उससे और हाट बीट बढ़ती है और पल्स रेट बढ़ जाता है तो मतलब बुरे दिन बिताए अपने तो फिर उसको डिस्चार्ज कर दिया दोसरे दिन और हम लोग घर आ गए घर आए उस दिन पाकी स्कूल गई हुई थी घर आई उसका भी हालत खराब उसको भी आ चुका था बुखार मतलब स्कूल से आई तब तो ठीक थे लेकिन जब सु पाकी को इसने भी अपना दिखाया तो डॉक्टर ने बोला यह सब तो कुछ भी नहीं था इसकी तो जरुवत ही नहीं थी हमने मतलब इतने पैसे हमारे लुड गया है खैर उस टाइम वह हमारे भगवान थे जो हमारा मेन डॉक्टर रहो तो था नहीं तो पाकी को तो खैर तो हमें लगा तीन चाह दिल में ठीक हो जाएगा और तो हो भी गया डॉक्टर की दवाई से ठीक हो गया लेकिन उसके बाद इसको खासियां आ रही थी कि मैं तो ऐसा लगा जिसे चेस्ट में फस गया कुछ तो फिर डॉक्टर पस गया तो उन्होंने फिर दवाई दी फिर मतलब हमें पूरह एक उसकूल ने गई तो आज गय है ठीक हो गया है सब को दौरा ये पूरा जो सीन में आपको बता रही हो जो हमारा जो हमने सहा है पूरा एक वीग हो है और आज हमें बात कर पा रह Bowl कि सब ठीक हो गया है और में ने सारे बॉडी का चेक अप हो गया, सब पता लगया कि everything is normal तो आजकर बहुत conscious हो गया, खाने में भी आप देख रहे हैं, रोज लॉकी बनानी पड़ है तो ये सारी चीज़े हो रही है, तो friends, अभी मैं रेडी हूँ, कहीं जा रहे हैं पाकी स्कूल गई है, कहां जा रहे हैं, वो मैं आपको नेक्स ब्लॉग में बताऊंगी तो मेरे अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो make sure you should subscribe to my channel अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है, तो उसे like कर दीजे, अपने friends कोई शेयर कर दीजे and that's all for today and good bye